नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से हमारे यूटूब चैनल पर दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये बिल्कुल साधारन सा पोदा है लेकिन इसके फायदे ऐसाधारन है लाखों रुपए खर्च करके भी आप इसके जितने फायदे प्राप्त नहीं कर सकते वि नाख समय कवाईए इस ऐडर्वेदिक ओसिद्य गुणों से युक्त पोदे के बारे में दोस्तों ये जो पोदा आप देख रहे हैं इसे गुढ हल का पोदा कहते हैं आपके छितर में इसे किस नाम से या बोलते हैं आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही इसे जवा कुसुम के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों सबसे पहले मैं बात करूँ इसके आयरवेदिक ओस्दिय गुनों के बारे में तो यह वजन गठाने में, बुखार को दूर करने में एनीमिया की कमी दूर करने में साथ ही बलिट प्रेसर को कंट्रोल करने जैसे कई गंबीर से गंबीर समस्याओं में आपको फायदा पहुंचाता है तो दोस्तों बिना समय कवाईए आए जानते हैं गुडल से होने वाले फायदों के बारे में उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजिएगा साथ इस यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करके सामने लगे गंटे के निसान को भी दवा दीजिएगा दोस्तों इसका सबसे पहला फायदा है देखे गुडल का फूल एंटी एजिंग का काम करता है और आपकी बढ़ती हुई उमर को रोकने में मदद करता है मैलाओं की खूब सूर्ती बढ़ाने में गुडल का फूल काफी उपयोगी साबित होता है गुडल का फूल मैलाओं के लिए किसी अमरित से कम नहीं है इससे सरीर में प्री रेडिकल्स की समस्याद से छुटकारा मिलता है अगर आपकी उमर बढ़ रही है और आपका चैरा भी बुड़ा गया है तो आप गुडल के फूल का इस्तेमाल कर सकते हैं इससे उमर बढ़ने की परकिर्याद धीमी हो जाएगी और आप जवा नजर आने लगेंगे गुडल के फूल का सेवन करने से आईरन की कमी दूर होती है और सरीर से एनिमिया की समस्या भी दूर होने लगती है इसमें भरपूर मात्रा में आईरन पाया जाता है गुडल के फूल के अंदर आईरन होता है इसलिए आप इसकी कलियों को पीश कर उपियोग करे से उनके चहरे की चमक बढ़ने लगेगी साती गुड़ल के फूल का सैवन करने से वजन गठाने में भी मदद मिलती है इससे भूख कम लगती है आप गुड़ल की पतियों से बनी चाय पी सकते हैं ये आपको काफी एनेरजी देगी और इस चाय को पीने से लंबे समतक भूख नहीं लगती और पाचन किरिया में भी सुधार आता है गुड़ल के फूल का सैवन करने से चर्बी गड़ती है और वजन भी कम होता है गुड़ल के फूल से हाई बलड प्रेसर को कंट्रोल किया जा सकता है इसमें उच्छ रक्त चाप से लड़ने वाले सभी गुन पाए ज इसमाल जरूर करें सर्दी और उखाम को दूर करने के लिए भी आप गुड़ल के पत्तों का इस्तेिमाल कर सकते हैं क्योंकि इसके पत्तों में वीटमिनफी की मात्रा काफी मात्रा में पाई जाती है इसके 7 से immunity मजबूत बनती है जो लोग सर्दी जुखाम से हमेशा प्रेसान रहते हैं उन्हें गुडल के फूलों का इस्तेमाल जरूर करना चाहिए इससे गले की खरास में आराम मिलता है विटमिन C की कमी दूर होती है साथ ही आपको और भी कई महत्वपून रोगों से संद आया हूँ तो आप इस वीडियो को लाइक और सेयर जरूर कर दीजिएगा थैंक यू